PARLIAMENT में ज़िक्र हो रहा मणिपुर का, PARLIAMENT में हिमाचल क्या बोलते हैं हरियाणा का ज़िक्र होना है, बेरोजगारी के मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए, किसानों की समस्या से ध्यान भटकाने के लिए, महिलाओं की तीन तीन महिलाओं को नग्न घुमाया गया मणिपुर में, वो सब उस पर जिक्र नहीं करेंगी।
वो नहीं दिखाई दे।
आप PARLIAMENT में उड़ता हुआ चुम्मा का जिक्र कर रही थी। आप बता दीजिए कि एक सत्तर साठ पैंसठ साल की बुढ़िया को कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो उड़ता हुआ चुम्मा देगा? ये प्रधानमंत्री भारत के हैं कि इंग्लैंड के हैं, पाकिस्तान के हैं कि AMERICA के हैं? पहले ये शो करें कि प्रधानमंत्री कहाँ के हैं या पूरे विश्व के स्वयंभू कमांडर हैं। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की एक सबसे बड़ी क्वालिटी है, ये स्वयंभू कमांडर है। इनकी सबसे बड़ी क्वालिटी है कि क्षण पे क्षण ड्रेस बदलना। अरे भाई, मैं तो देख के हैरान रह गया कि मुगल आजम पिक्चर में, सिनेमा में इतना ड्रेस तो मधुबाला भी नहीं बदली थी कि ये जुमलेबाजी, बकैती, फेंकना, दुनिया का कोई ऐसा क्रिकेट का बॉलर नहीं हुआ जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री से तेज फेंक रहा हो। माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की तो एक कहावत हिंदुस्तान में पहले से प्रचलित है कि बर्बादे गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी है, अंजामे गुलिस्ता क्या होगा जहां हर साख पे उल्लू बैठा है। आप बता दीजिए कि आज तो हम लोग को पता था कि प्रधानमंत्री के पास अपनी सफलता बताने का कुछ है नहीं।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. अभी हमारे साथ CONGRESS के तमाम लोग जो हैं, कार्यकर्ता, वो लोग मौजूद हैं। आज स्वतंत्रता दिवस है, सतहत्तरवें साल है स्वतंत्रता दिवस के। प्रधानमंत्री ने लाल किले से खूब भाषण दिया और परिवारवाद पे भी खूब बात की। क्या कुछ कहेंगे इस पर?
एक कहावत है ना, पहली बात तो मैं आपके चैनल के मार्फत देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस के शुभ अवसर पर शुभकामनाओं सहित हार्दिक बधाई देता हूं। रही बात माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की, तो एक कहावत हिंदुस्तान में पहले से प्रचलित है कि बर्बादे गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी है, अंजामे गुलिस्ता क्या होगा जहां हर साख पे उल्लू बैठा है। आप बता दीजिए कि आज तो हम लोग को पता था कि प्रधानमंत्री के पास अपनी सफलता बताने का कुछ है नहीं, बस इनके पास क्या है कि इनकी एक नई मोहतरमा है,
नाम नाम।
श्रीमती स्मृति ईरानी
हम्म।
जो किस पे बवाल किए हैं, उड़ता हुआ चुम्मा।
हम्म।
इनके मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के होनहार मामा जी, पचास परसेंट वाली सरकार के मुखिया, आम पब्लिक के बीच जाते हैं, जनसभा में जाते हैं, वहाँ महिलाएं भी होती हैं, बच्चियाँ भी होती हैं, पुरुष भी होते हैं, तो इस तरह से उड़ता हुआ चुम्मा वो भी देते हैं।
हम्म।
माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू किसी रैली में जाते हैं तो इस तरह से करते हैं। और माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी के पुत्र सपुत्र जैसा पूरी दुनिया देखिए तो इस तरह से करते हैं मैच के दौरान। माननीय प्रधानमंत्री कहीं ऐसे ऐसे करते हैं। माननीय प्रधानमंत्री पचास लाख की गर्लफ्रेंड का जिक्र करते हैं। माननीय प्रधानमंत्री परिवारवाद का जिक्र करते हैं। तो मैं बता देना चाहता हूं कि जिसको क्रिकेट के बाल का वजन नहीं मालूम, वो गृहमंत्री का बेटा बीसीआई, बीसीसीआई का जनरल सेक्रेटरी कैसे हो गया? पंकज सिंह की भारतीय राजनीति में क्या योगदान है, वो राजनाथ सिंह के बेटे हैं। तमाम इनके वहाँ महापुरुष पड़े हुए हैं। आप बताइए, अनुराग ठाकुर प्रेम काम कुमार धूमल के पुत्र हैं। स्मृति ईरानी जो गोवा का सोली बार था, वहाँ से जब इनकी बेटी के ऊपर आरोप लगा कि वहाँ पे गोश्त और बियर बार और जो भी बार खोल रखी हैं, तो बार में भाई बीफ भी बेची जाती है, बीफ के मांस भी, तो बीफ में आता है गौ मांस भी आता है, भैंसे का गोश्त भी आता है, बकरे का भी आता है, मुर्गे का भी। सलाटर हाउस में ही सब कटते हैं। ये तथाकथित हिंदुओं वाली पार्टी आप PARLIAMENT में उड़ता हुआ चुम्मा का जिक्र कर रही थी। आप बता दीजिए कि एक सत्तर साठ पैंसठ साल की बुढ़िया को कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो उड़ता हुआ चुम्मा देगा?
अपमानजनक बातें कर रहे हैं आप।
मैं अपमानजनक नहीं, इन्होंने आरोप लगाया है पंडित राहुल गांधी के ऊपर कि हमको दिया और लोगों को दिया, भाजपा की महिला सांसदों को दिया। वहीं पे मथुरा से सांसद माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी थी, कहा मुझे कहीं इस तरह का उड़ता हुआ चुम्मा दिखाई नहीं दिया। भाई वो तो सिने स्टार रही हैं, उनको नहीं दिखाई दिया। लेकिन ये दिव्य दृष्टि इस टाइप की स्मृति ईरानी को प्राप्त है।
PARLIAMENT में ज़िक्र हो रहा मणिपुर का, PARLIAMENT में हिमाचल क्या बोलते हैं हरियाणा का ज़िक्र होना है, बेरोजगारी के मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए, किसानों की समस्या से ध्यान भटकाने के लिए, ये तमाम तरह के महँगाई है, तमाम तरह की महिलाओं की तीन तीन महिलाओं को नग्न घुमाया गया मणिपुर में, वो सब उस पर जिक्र नहीं करेंगी। लगा दो आरोप पंडित राहुल गांधी के ऊपर, भाई बेचारे कंवारे आदमी हैं, तो बताइए अगर उनको फ्लाइंग किस या उड़ता हुआ चुम्मा देना है तो किसी खूबसूरत नौवेना लड़की को देंगे कि तीन बच्चे की माँ को देंगे? आप ही बता दीजिए।
अपमान कर रहे हैं एक महिला का,
मैं मैं किसी का, अरे अपमान उसका होता है जिसका मान होता है। आप बता दीजिए कि देश में तमाम, अरे आज मान लीजिए प्रधानमंत्री तमाम तरह के,
महँगाई को लेकर कहा प्रधानमंत्री के पूरी दुनिया में महँगाई है, सिर्फ भारत में नहीं है।
ये प्रधानमंत्री भारत के हैं कि इंग्लैंड के हैं, पाकिस्तान के हैं कि AMERICA के हैं, पहले ये शो करें कि प्रधानमंत्री कहाँ के हैं, या पूरे विश्व के स्वयंभू कमांडर हैं। हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू की एक सबसे बड़ी क्वालिटी है, ये स्वयंभू कमांडर है। इनकी सबसे बड़ी क्वालिटी है कि क्षण पे क्षण ड्रेस बदलना। अरे भाई मैं तो देख के हैरान रह गया कि मुगल आजम पिक्चर में, सिनेमा में इतना ड्रेस तो मधुबाला भी नहीं बदली थी। ये अपने आप को विद्वान समझते हैं, इनको इन्वेस्टर इन्वेस्टिगेशन में अंतर नहीं मालूम होता है, इतने बड़े विद्वान हैं। ये तमाम तरह का क्या क्या ही बोल जाते हैं, इनको खुद ही नहीं पता होता। ये बताइए, टेली प्रॉम्प्टर पर बोलने वाला चलते रहता है, जो उसमें दिखाई दिया बोल दिए, जो नहीं दिखाई दिया नहीं बोल पाए, उसके जगह दूसरी तरफ धारा मोड़ दिए।
नई योजना लाए हैं, दो करोड़ लखपति दीदी बनाएँगे।
लखपति दीदी, ये भी एक जुमला है, पंद्रह लाख लोगों के खाते में आ गया और जो है अब लखपति दीदी बनाएँगे दो करोड़ लोगों को।
हाँ,
वो कौन सी दीदी होंगी? अभी तो ये तमाम तरह का ये बता रहे थे कि राखी बनवाना मुस्लिम महिलाओं से, बच्चियों से, भाजपाई नेताओं को। तो मैं पूछना चाहता हूं माननीय प्रधानमंत्री राजा बाबू से, क्या आप बिल्किस बानो से राखी बनवाएँगे गुजरात में?
एक मिनट में बात करते हैं।
तो मेरे कहने का पूरा तात्पर्य यह है कि ये जुमलेबाजी, बकैती, फेंकना, दुनिया का कोई ऐसा क्रिकेट का बॉलर नहीं हुआ जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री से तेज फेंक रहा हो। अगर कंपटीशन झूठ बोलने का वो लगे, फेंकने का लगे, जुमलेबाजी का लगे, तो हमारे प्रधानमंत्री अव्वल हैं, नंबर एक विश्व में।
जनता पसंद कर रही है उनको।
कहाँ से जनता पसंद कर रही है? किसने कह दिया आपसे? आप बता दीजिए। ये बेचारे परेशान हैं, दुखी हैं, डिस्टर्ब हो गए हैं। इनके पार्टी की मनोदशा समझिए, मोनोपोली को समझिए कि लोग किस तरह से किसके ऊपर ही कौन सा आरोप लगा देंगे, उसकी कल्पना आप नहीं कर सकती हैं। समझ रही हैं? तो ये जान लीजिए, कुल मिलाकर के आज का प्रधानमंत्री का जो भी भाषण था सत्य से परे था, मनोज से जुमलेबाजी के अलावा और कुछ नहीं दिया जा सकता। पंडित राहुल गांधी आम गरीबों, मजलूमों, किसानों, मजदूरों, विद्यार्थी, बेरोजगार नौजवानों की बात करते हैं, अर्थव्यवस्था पे डिस्कस करना चाहते हैं, लेकिन माननीय प्रधानमंत्री को सपने में भी सत्य बोलने से नफरत है। ये झूठ
कहा है कि अगले साल जो है फिर इसी लाल किला से तिरंगा फहराएँगे।
क्यों? चुनाव आयोग को सेट करके, मशीन सेट करके, जबरदस्ती, जब इनसे किसान नाराज है, बेरोजगार नौजवान नाराज है, देश का श्रमिक नाराज है, देश की महिलाएं नाराज हैं, तो उठवा इनको कौन देगा?
हम्म।
तनी हमको यही बता दीजिए।
जनता देगी, जनता।
अरे भाई, जनता जनार्दन इन्हीं की जो चपरासी है, अंधभक्त हैं, कुछ दे देंगे गोबर ओबर खा करके।
हम्म।
हाँ, ये जान लीजिए, इसके अलावा और कुछ नहीं। अगली बार जीतेगा INDIA गठबंधन, हारेगा एनडीए गठबंधन।
तो घमंडिया कहा जा रहा है INDIA को।
अरे वो घमंडिया के हैं, उनको जो कहना है वो कहें, जो मन में आया। अरे भाई, उनकी एक फिल्मी हीरोइन तो आरोप लगा ही रही है ना, तो कितना बड़ा भाजपाइयों का चरित्र उज्जवल है, पूरा देश देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है।
हम्म। राहुल गांधी को कह रहे हैं कि गरीबों की सेवा करते हैं, लेकिन लोग कह रहे हैं कि वो सिर्फ राजनीति करते हैं, माइक लगाकर जो है वो बात करते हैं गरीबों से, अपने घर बुलाते हैं खाना खाने। तो
ये गलतफहमी के लोग शिकार हैं।
हम्म। नहीं, तस्वीरें भी वायरल हो रही है, देखिए माइक लगा हुआ है, देखिए ना माइक लगा हुआ है।
अब कहाँ माइक लगा हुआ? अरे तो अगर माइक लगा हुआ है, मैं अगर वो लगा दूं, क्या वो कान में लगाने वाला, फोन वाला, तो माइक लगाए माना जाएगा?
हाँ? अरे वो ईयरफोन है।
रॉड का माइक है, देखिए जो भी बात की जाती है इस पर रिकॉर्ड होता है।
जागरूक किसान था कराया था।
ये भी लगाए हैं और इनको भी लगवाया हुआ है।
आ तो लगवाया हुआ तो ये दुनिया जाने कि इनसे साठ गांठ नहीं कर रहे हैं। इसी राजनीति नहीं कहा जाता है।
राजनीति कर रहे हैं।
इसीलिए ईडी आज तक एक आरोप नहीं। पंडित राहुल गांधी किसी भी व्यापारी उद्योगपति से मिल ले तो ग्रुप में मिलते हैं, किसी को पर्सनल फोन नहीं करते हैं, चाहे टाटा हो या कोई हो। टाटा से बड़ा इस देश में ईमानदार व्यापारी तो हमको नहीं कोई दिखाई देता। वो करप्शन के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं। इनके देखिए, रामा रामायण युग में रावण को अपने दो लोगों पे बड़ा घमंड था। पहला घमंड था मेघनाथ के ऊपर और दूसरा घमंड था कुंभकर्ण के ऊपर। अब ये दर्शाना है कि माननीय प्रधानमंत्री को किन किन लोगों पे घमंड है, ADANI और अमित शाह पे।
अच्छा, बागेश्वर बाबा ने जो है स्वतंत्रता दिवस पर गणतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं दी है। बोले बोला है कि गणतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।
तो अब इससे पता चल गया होगा कि आने वाले भविष्य के आसाराम का का कितना ज्ञान है। भविष्य के वो आसाराम है, वो कुछ भी बोल सकते हैं भाई।
तो कहा जा रहा है कि कहा जा रहा है कि मतलब टंग स्लिप हो जाता है, कभी कभार गलती से निकल जाता है।
हाँ हाँ, ये इन्हीं लोगों से होता है, हम लोगों से नहीं होता।
हाँ।
हाँ, इतने बड़े प्रकांड विद्वान हैं।
आप क्या कहेंगे, स्मृति ईरानी ने जो फ्लाइंग किस पर जो है बवाल कर दिया संसद में, उस पर क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो इस स्वतंत्रता दिवस पर मैं एक वयोवृद्ध अठासी वर्ष का जो भारतीय जोड़ो यात्रा में, भारत जोड़ो यात्रा में मैं कश्मीर तक गया, तो ऐसी स्थिति में मैं जहाँ तक मेरा नज़रिया, अंदाज और मेरे सामने बात हुई, मैंने आपने उस नवयुवक को जिसने पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद हमारी प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, उनके पुत्र राजीव गांधी जी, जिन्होंने इस देश की जनता के पीछे सेवा करते करते और वो शहीद हुए, उस परिवार का नवयुवक जो पंडित राहुल गांधी निकला, और ये आज के जो हमारे हिंदुस्तान की मौजूदा सरकार है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI जी के नेतृत्व में तो ये कभी भी किसी समय पर ये अंदाज़ा नहीं कर पाए, क्योंकि इन्हें न तो परिवार का सोच है। जिन्होंने माँ की मृत्यु के ठीक आधा घंटे बाद और दुनिया को दिखाना शुरू कर दिया कि मैं माता को नहीं, दुनिया को मानता हूँ। जो माँ को नहीं मानता,
देशभक्ति है, देख रहे हैं।
ये देशभक्ति इसको नहीं, ये ढोंग है, ढकोसला है। पब्लिक, हमारे नवयुवक, हमारी नवयुवतियाँ, हमारी जो ये माताएँ बहनें हैं, वो अपनी इज़्ज़त आबरू को बचाने में इस समय इनके राज्य में परेशान है। और तो और क्या इतने बड़े सांसद में केवल स्मृति ईरानी स्मृति ईरानी का मुझे कहना नहीं चाहिए, क्योंकि मैं बुज़ुर्ग हूँ। ये शब्द अपमानित कहलाएगा नारी समुदाय के लिए। पर स्मृति ईरानी का क्या पिछला और अभी, क्योंकि सांसद में राहुल गांधी जैसे नवयुवक को केवल वही मिलती है। तो ये तो एक साजिश है, ये तो सीधा सीधा चाहे जिस समय जिसको ईडी लगा दें, चाहे जिसके खिलाफ रिपोर्ट कर दें, जिसको बंद करा दें, ये उनको अधिकार प्राप्त है। फिर अब ये भी मैं तो दावे के साथ कहता हूँ कि ये अभी और करेंगे। एक हमारे यहाँ कहावत है कि खिसियान बिल्ली खंभा खरभोट है। तो अब इनके सामने कोई चारा नहीं दिख रहा है। ये MODI जी और ये जितने गोडसे खानदान के हैं, ये भाजपाई नहीं है एक भी, गोडसे खानदान बैठा हुआ है, तो ये तो स्वयं व्याकुल हैं। इनके लिए अब कोई रास्ता दिख नहीं रहा, क्योंकि हिंदुस्तान की जो हमने देखा कन्याकुमारी से कश्मीर तक नवयुवक उठ पड़े और वो स्थिति ला करके रखे रखेंगे। अगर ये नहीं संभलते तो फिर सन सैंतालीस अड़तालीस सामने आ जाएगा। इनकी करामात से यह स्पष्ट हो रहा है, क्योंकि ये जो गोडसे परिवार है, MODI जी का ये समुदाय है, ये तनिक भी रहम पर और आ, किसी भी प्रकार की सोच में ये नहीं है कि हमारे लोग कितना परेशान हैं। ये के, केवल दुनिया को घूम करके और बेवकूफ़ बना रहे हैं। आज बताइए कितनी योजनाएँ चला करके अब ये कौन सी योजना आपने बताया अभी?
दो लाख लो महिलाओं को लखपति दीदी बनाएँगे।
वाह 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 वाह। अभी अभी केवल स्मृति ईरानी के अलावा दूसरी महिला लखपति हमको नहीं दिखी। बाकी अब क्या बनाएँगे?
अब अब बनाएँगे ना?
ये तो कई बार उधर मध्य प्रदेश में एक शिवराज शिवराज सिंह मामा करके है।
हम्म।
मैंने ये भी पूछा था कि क्यों शिवराज सिंह जी आप तो जिज्जी और भांजे से काम चलाते हो, बाकी आपके जीजा तो है नहीं, तो जिज्जियों के बीच में भांजे पैदा कर लेते हो और अपना काम तो इस तरह का ये सब चल रहा है। कोई इसमें मैं अपशब्द नहीं कह रहा हूँ, मैं उनकी व्यवहारिकता बता रहा हूँ।
इस तरह के अपशब्द शोभा नहीं देते हैं।
मैं अपशब्द कहूँगा, ये अपशब्द नहीं है। अब ये औपचारिकता में ये बातें अपशब्द नहीं है, इसको अपशब्द तुम मानते हो, हम ये अपशब्द, ये चलतू भाषा है। और देखो ना भाई, क्या वो अपशब्द, वो अपशब्द नहीं है कि स्मृति ईरानी इतने बड़े सांसद में और इशारा करे, वो बेइज्जती नहीं है, उसको नहीं मानते हो
तो वो कह रही है फ्लाइंग किस दे रहे हैं ना सांसद में, इसलिए किया।
भाई? तो किसने कोई प्रमाण तो है नहीं, कोई प्रमाण हो तो बताओ, कोई प्रमाण तो नहीं दिया। जब गवाह सामने आया तो एक वहाँ अभिनेत्री और उसको डिनाई करेगी मैंने, तो कोई उसमें तो है नहीं। अब ये ढूंढ रहे हैं।
तो आपने साफ तौर पर सुना कैसे मतलब जैसे प्रधानमंत्री ने आज लाल किले से भाषण दिया, लोगों को सुनकर ज़्यादातर यही लगा कि देश के तमाम मुद्दों से हटकर प्रधानमंत्री जो हैं वो राजनीति करने में लगे हैं।
धन्यवाद।
लाल, लाल किले से वो राजनीति करते हुए ही नजर आए हैं। पूरी बातचीत पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमें ज़रूर बताएं। कैमरामैन तोहिद के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.